नमसकर दोस्तों सुवागत है अब साभीका हमारे YouTube चैनल में दोस्तों क्या आपके भी फोन में गंदे-गंदे नोटिफिकेशन आते हैं क्या आपके भी फोन में इस तरह का नोटिफिकेशन आते हैं अगर हां और आप इसे बंद करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को का में डिजन है कि हम गूगल पर कुछ सर्च करते हैं और वहां पर हम जाने अंजाने में किसी वेब साइट को सस्क्राइब कर लेते हैं जिससे उसकी गंदय नोटिफिकेशन हमारे फोन में आने लगती है तो इस तरह का गंदया नोटिफिकेशन क्रोम ब्राउजर के तरफ से आता है तो आप अपने फोन में क्रोम ब्राउजर को ढूंड लिजेगा कहां पर है जैसे मेरे फोन में ये क्रोम ब्राउजर है और इस क्रोम ब्राउजर को आपको ओपन करना होगा हर फोन में ये क्रोम ब्राउजर होता है आप इसे ओपन किजिएगा और क्रोम ब्राउजर की थरफ स्क्रोल डाउन करकि आते हैं तो यहां पो अपten मिलता है साइटstanding यहां पर लिखाहुए सर्फ सेटींग्स यहां पर को क्लिक कर ना होगा और इसके बाद कर पे फिर से आपको एक कोप्शन मिल जाता है Setting का के यहां पर आपको क्लिक करना को नहीं बंद करना चाहते हैं, तो यहाँ पर उस website को आप छोड़ दीजेगा, बाकी के website की notification को बंद करने के लिए, यहाँ पर इस website की notification को बंद करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं click करूँगा, और इसके बाद हम click करेंगे यहाँ पर delete पे, और इसके बाद आप click कीजेगा clear all और इसके बाद फिर से आपको click करना होगा clear reset और clear and reset पर click कर दीजिएगा जिसे यह website यहां से delete हो जाएगा इसी तरह से यहां पर जो बाकी बच रहें website उन पर भी वैसे ही जाके यहां पर click करके और delete पर click करके clear all पर click करके click किजिएगा clear and reset और यहां पर click किजिएगा clear and reset पर तो यह website यहां से हट जाएगा दोस्तों यहां से सभी website की notification को मैं delete कर चुका हूँ यहां पर एक website यह बच जाता है google.com यह delete नहीं होता है और दोस्तों यहां पर आपके phone में Chrome browser के तरब से जो भी ग आप मेरी चैनल को जुरूर सब्सक्राइब किजिएगा मिलते हैं तो तक लिए ख्याल रखेगा बाए